Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बीएड एंट्रेंस एग्जाम के hindi के प्रैक्टिस सेट की। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स से शेयर कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आज की वीडियो का, कुटज के रचयिता हैं शांति प्रिय द्विवेदी, हजारी प्रसाद द्विवेदी, कुबेरनाथ राय या फिर विद्या निवास मिश्र। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर बात करें कुटज के रचयिता की, तो इसका जो राइट आंसर है वो है option number B, Hazari Prasad Dwivedi. Next आते हैं, अबला जीवन हाय तुम्हारी यही कहानी, आंचल में है दूध और आंखों में है पानी, उपयुक्त पंक्तियां किस काव्य की हैं? ये बहुत पूछी जाती हैं पंक्तियां, कामायनी, साकेत, यशोधरा या फिर आंसू। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, जो कि है यशोधरा। नेक्स्ट आते हैं, मुझे तोड़ लेना वनमाली उस पथ पर तुम देना फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जिस पथ पर जाएं वीर अनेक। प्रस्तुत पंक्तियों में रचयिता, पंक्तियों के रचयिता हैं सत्यनारायण पांडे, सोहनलाल द्विवेदी, बालकृष्ण शर्मा नवीन या फिर माखनलाल चतुर्वेदी। तो फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, माखनलाल चतुर्वेदी की ये पंक्तियां हैं उनके द्वारा लिखी हुई। नेक्स्ट है, अब यहाँ पर हमें लोकोक्तियों के बारे में पूछा गया है। लोकोक्तियों मुहावरे हैं, हमें उनके सही अर्थ बताने हैं। कागज के घोड़े दौड़ाना यानी कि लंबी लिखा पढ़ी करना, बेकार बातें करना, लिखित प्रमाण देना या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है ए, लंबी लिखा पढ़ी करना का मतलब होता है कागज के घोड़े दौड़ाना। ठीक है, नेक्स्ट है, बालू की भीत यानी कि निस्सार वस्तु, रेगिस्तानी इलाका, शीघ्र नष्ट हो जाने वाली वस्तु या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स, बालू की भीत की बात करें तो यहाँ पे इसका राइट आंसर है सी, शीघ्र नष्ट हो जाने वाली वस्तु। नेक्स्ट आते हैं, कनक कनकते सौगनी मादकता अधिकाय में कौन सा अलंकार है? श्लेष, यमक, अतिशयोक्ति या फिर अनुप्रास। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर राइट आंसर है बी, यमक अलंकार। नेक्स्ट है, रहीमन रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून में कौन सा अलंकार है? श्लेष, यमक, भ्रांतिमान या फिर दृष्टांत। तो फ्रेंड्स राइट आंसर है ए, श्लेष अलंकार। नेक्स्ट आते हैं, दिए गए शब्दों में से समास बताने के लिए उचित विकल्प का चयन कीजिए। पाप पुण्य में कौन सा है? तो फ्रेंड्स, यहाँ पर अगर मैं आपको बता दूं कि जो पाप पुण्य है ये एग्जाम में आपके बहुत पूछा जाता है। ऑप्शंस हैं द्विगु, द्वंद्व, तत्पुरुष या फिर कर्मधारय। तो इसका जो राइट आंसर है फ्रेंड्स वो है यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी, जो कि है द्वंद्व समास। नेक्स्ट है, चक्रपाणि में कौन सा समास है? अव्ययी भाव है, बहुव्रीहि है, कर्मधारय या फिर तत्पुरुष है। तो फ्रेंड चक्रपाणि में यहाँ पे समास यूज हुआ है वो है बहुव्रीहि समास।
नेक्स्ट है, अब हमें बताना है त्रिफला में कौन सा समास है, अव्ययीभाव, द्वंद्व, द्विगु या फिर कर्मधारय। तो त्रिफला में यहाँ पे समास है द्विगु समास। नेक्स्ट है, hindi के प्रथम गद्यकार हैं राजा शिव प्रसाद, सितारे हिंद, लल्लूलाल, भारतेंदु हरिश्चंद्र या फिर बालकृष्ण भट्ट। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी जो कि है लल्लू लाल। नेक्स्ट आते हैं, हमें यहाँ पे पंक्तियां दी हुई हैं, उसमें अलंकार बताना है। ध्वनिमयी करके गिरी कंदरा कलित कानन केली निकुंज को, छेकानुप्रास है, वृत्तानुप्रास है, लटानुप्रास है या फिर यमक अलंकार है। ठीक है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे इसमें वृत्तानुप्रास अलंकार यूज किया गया है। ठीक है, तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट है, प्रत्येक प्रश्न के नीचे दिए गए शब्दों में से सही विलोम शब्द ज्ञात करना है। सम्मुख यानी कि उन्मुख, विमुख, प्रमुख या फिर अधिमुख। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है बी विमुख। नेक्स्ट है संपन्न, ऑप्शन है इसके आसन, विपन्न, निष्पन्न या फिर विषण। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी जो कि है विपन्न। नेक्स्ट आते हैं स्थावर। स्थावर में कौन सा यूज हुआ है यहाँ पर, सचल, चंचल, चेतन या फिर जंगम। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इसका स्थावर के अकॉर्डिंग जो राइट आंसर है वो है यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी जो कि है जंगम। अब यहाँ पर हमें बताना है जहाँ उपमेय में अनेक उपमानों की शंका होती है वहाँ कौन सा अलंकार होता है, यमक, श्लेष, भ्रांतिमान या फिर संदेह। तो वहां पे संदेह अलंकार होता है क्योंकि जहाँ पर उपमेय में उपमानों की शंका होती है, नाम ही देख लीजिए शंका आ रहा है, शंका मतलब संदेह है, हमें कंफर्म नहीं है, हम यहाँ पे संदेह है, तो यहाँ पे संदेह अलंकार यूज हुआ है। नेक्स्ट आते हैं, कामायनी के रचनाकार कौन है, प्रसाद, पंत, निराला या फिर महादेवी वर्मा। ये बहुत पूछा जाता है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स यहाँ पर कामायनी की बात करें तो इसके अंदर जो यूज हुआ है वो हुआ है प्रसाद, यानी कि जयशंकर प्रसाद की ये कामायनी है। नेक्स्ट है, ये किताब रमेश को दे दो, इस वाक्य में कारक कौन सा है, संप्रदान, अधिकरण, करण या कर्म। तो फ्रेंड्स दे दो, को दे दो आ रहा है, तो को यहाँ पर याद रखिए, यहाँ पर जो कारक यूज हुआ है वो है कर्म का कारक, ठीक है, कर्ता ने कर्म को, ठीक है, तो कर्म कारक है। नेक्स्ट है, प्रतिहिंसा में कौन सा उपसर्ग प्रयोग हुआ है। उपसर्ग की बात की जा रही है यानी कि आगे, प्रतिहिंसा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप खुद देख लीजिए, अगर आप इसको अलग करेंगे तो प्रति निकल कर आएगा और हिंसा का एक अलग मीनिंग होता है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या है। ये फ्रेंड्स मैं आपको ट्वेंटी डे सीरीज में करा चुकी हूँ। तो देखिए आपने देखा ट्वेंटी डे सीरीज से हमारे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो कि यहाँ पर फंसते हैं। तो श्रृंगार रस की बात करें तो इसमें रति स्थायी भाव है, ठीक है, ये बहुत पूछा जाता है श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या है, तो वो है रति। नेक्स्ट है, पुत्री का पर्यायवाची नहीं है कौन, नंदिनी, दुहिता, तनुजा या फिर दारा। तो फ्रेंड्स राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी दुहिता।
नेक्स्ट आते हैं। अब इसमें प्रश्न के में हमें चार शब्द दिए हुए हैं, हमें सही अलंकार बताना है। बड़े न हूजे गुनन, बिनु बिरद बड़, बड़ाई पाए, कहत धतूरे सौ करना गहनों गड़ोना जाए। अब इसमें अतिशयोक्ति है, प्रतिवस्तुमा है या फिर अर्थांतर रूप आया है या फिर विरोधाभास है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो यूज किया गया है अलंकार, वो यहाँ पे अलंकार है अर्थानुयारा अलंकार, ठीक है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है चरण कमल बन दो हरिराई, ये मैंने आपको ट्वेंटी डे सीरीज में भी कराई है। कौन सा अलंकार है? श्लेष, उपमा, रूपक या फिर अतिशयोक्ति। तो फ्रेंड्स यहाँ पर यूज किया गया है रूपक अलंकार, तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर है। चरण कमल, ये जो चरण है उनको कल, जो ये बताया गया है कि जो चरण है हरि के वो कलम, कलम की तरह है, ठीक है। चरण कलम बन दो हरि राई, ठीक है। तो यहाँ पे रूपक अलंकार यूज किया गया है। नेक्स्ट है तीन बेर खाती थी, तीन बेर खाती थी में कौन सा अलंकार है? अनुप्रास, श्लेष, यमक या अनियोक्ति। तो फ्रेंड्स यहाँ पे राइट आंसर है सी यमक, क्योंकि देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे तीन बेर खाती, तीन बेर खाती, यहाँ पे बेर और यहाँ भी बेर में अलग अलग मतलब है। जैसे कि आपने सुना कनक कनक ते सौगनी, ठीक है, वहां पे भी कनक कनक है लेकिन दोनों कनक का मतलब अलग होता है। सेम उसी तरह से यहाँ पे दो बार बेर आ रहा है लेकिन दोनों बार बेर का मतलब अलग है। तीन बेर खाती और तीन बेर खाती, एक बार बेर जो फल होता है उसके बारे में बताया गया है और एक बार बेर का मतलब तीन बार है, ठीक है। तो दोनों का अर्थ यहाँ पे अलग अलग है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन सी यमक अलंकार हमारा राइट आंसर है। अब यहाँ पे हमें संधियां बतानी है, संधि विच्छेद करना है। मतैक्य में कौन सी संधि है? दीर्घ संधि, यण संधि, गुण संधि या फिर वृद्धि संधि। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी वृद्धि संधि। मतैक्य में वृद्धि संधि का यूज किया गया है। नेक्स्ट आते हैं उज्जवल। उज्जवल का सही संधि विच्छेद क्या है? उत प्लस जवल, उत प्लस ज्वल, उत प्लस जल या फिर उत प्लस जुवल। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, जो कि है उत प्लस जुवल, ठीक है। जहां पर ता और जा आते हैं वहां पर ता बाद में आधा जा हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है hindi साहित्य के आरंभिक काल को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने क्या कहा है? आदिकाल, चारण काल, वीरगाथा काल या फिर सिद्ध सामंत काल। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आचार्य रामचंद्र शुक्ल की बात की जा रही है ट्वेंटी डे सीरीज में। अगेन ये वाला क्वेश्चन मैंने कराया हुआ है, प्लीज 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 एक बार जरूर आप ट्वेंटी डे सीरीज सारी देख लीजिएगा, ठीक है। पूरे ट्वेंटी डेज की है वो, जरूर देखिएगा। तो वहाँ पे आरंभिक काल को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने, ठीक है, तो यहाँ पर उन्होंने कहा है वीरगाथा काल, ठीक है। और अगर हम आदि सिद्ध सामंत, चारण कमल और आदि कमल काल की बात करें तो इनको अलग-अलग पर्सन ने कहा है, तो वो भी हमने वहां पे डिस्कस किया हुआ है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने आरंभ काल को वीरगाथा काल से जोड़ा है, ठीक है।
नेक्स्ट है, नयन जो देखा कमल सा निर्मल नीर शरीर, हसंत जो देखा हस भा दसन ज्योति नगहीर। इस पंक्तियों में रचयिता कौन है? तुलसीदास, जयशंकर प्रसाद, जायसी या फिर कबीरदास। तो फ्रेंड्स इसमें जो यूज मतलब ये पंक्तियां जिसके द्वारा लिखी हुई हैं वो हैं हमारे जायसी, मोहम्मद जायसी। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, जहां उपमेय में अनेक उपमानों की शंका होती है वहां कौन सा अलंकार होता है? देखिए फिर से वही क्वेश्चन आया है, ठीक है, यमक, श्लेष, भ्रांतिमान या फिर संदेह। तो फ्रेंड्स यहाँ पर संदेह है, क्योंकि आप यहाँ पे याद रखिएगा शंका है वहां पे संदेह अलंकार होगा, ठीक है। नेक्स्ट है, उल्लू का तत्सम शब्द है उल्लू, उलूल, उलूक, उलक। तो फ्रेंड्स यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी उलूक, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का प्रैक्टिस सेट। आई होप आपको वीडियो आज की पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो जरूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।